नमस्कार, रियल लाइफ रेसिपी में आपका स्वागत है। आज हम बनाएंगे पके हुए केले के मिठाई। बनाना बहुत ही आसान है। अक्सर हमारे घर में जब केले ज़्यादा पक जाते हैं तो उसे कोई खाना पसंद नहीं करते हैं, तो ऐसे में आप इसका मिठाई बना करके खा सकते हैं। इससे पहले भी मैं आपके साथ केले की मिठाई की रेसिपी शेयर कर चुकी हूँ। आज मैं आपको ये दूसरा तरीका बता रही हूँ। दोनों ही तरीके बहुत अच्छे हैं, दोनों ही मिठाई खाने में बहुत टेस्टी लगते हैं। तो आपको जो पसंद हो उस तरीके से बना करके खा सकते हैं। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं केले का मिठाई। इसे बनाने के लिए मैंने लिया है छः से सात पका हुआ केला। लेंगे एक ग्राइंडर जार, इसमें हम केले को छील करके छोटे छोटे टुकड़े काट करके इसका हम पेस्ट बना करके तैयार करेंगे। पहले जो मिठाई की रेसिपी मैंने आपके साथ शेयर किया है उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे रही हूँ, या फिर आप ऊपर आई बटन से भी उसे देख सकते हैं। तो चलिए अब हम इसका पेस्ट बना लेते हैं। मैंने केले का पेस्ट बना लिया है। इसमें पानी का इस्तेमाल बिल्कुल भी ना करें, केला ऐसे ही स्मूथली पिस जाता है। केला पिस गया है। अब हम एक पैन को गर्म करेंगे। पैन गर्म हो जाए तब हम उसमें लेंगे एक बड़ा चम्मच घी। घी को मेल्ट होने देंगे। घी के मेल्ट होते ही हम इसमें लेंगे आधा कप मैदा। अब हम मैदे को मीडियम फ्लेम पे गुलाबी होने तक भून करके तैयार करेंगे। मैदे को हमें तब तक भूनना है जब तक कि इससे खुशबू ना आने लगे। मैदे का कलर चेंज होने लगा है। इसे भूनते हुए लगभग दो मिनट हो गए हैं। मैदा भून करके गुलाबी हो गया है, इससे खुशबू आने लगी है। अब हम इसमें केले का पेस्ट डालेंगे और इसे अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। गैस का फ्लेम हम मीडियम पर ही रखेंगे और इसे हम अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। किसी स्पैचुला की सहायता से हम इसे मसलते हुए अच्छी तरह मिक्स कर लेंगे। इससे क्या होगा कि इसमें जो लम्स पड़ रहे हैं वो ख़त्म हो जाएंगे। इसमें लम्स नहीं होने चाहिए। एकदम स्मूथ इसका हम डो बना करके तैयार करेंगे। अब हम इसमें डालेंगे एक चौथाई कप दूध। अच्छे से हम इसे मिक्स कर लेंगे। अब हम इसमें डालेंगे वन थर्ड कप चीनी। मैंने यहाँ पर नॉर्मल चीनी को ही पीस करके ले लिया है। अगर आपके पास पाउडर शुगर है तो फिर आप उसे डाल सकते हैं। चीनी के पाउडर को हम इसमें अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। चीनी अच्छे से मिक्स हो गया है। अब हम इसे मसलते हुए एक से डेढ़ मिनट तक मीडियम फ्लेम पे पका लेंगे। इसे हम तब तक मिक्स करेंगे जब तक कि इसके लम्स ख़त्म ना हो जाए। एकदम स्मूथली हम इसे मिक्स करके तैयार करेंगे। अगर इसमें लम्स रह जाते हैं तो फिर मिठाई जो है वो अच्छा नहीं बनेगा।
मैंने इसे अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब हम इसे दो भागों में डिवाइड कर लेंगे। एक भाग को हम निकाल कर प्लेट में रखेंगे, दूसरे भाग में हम कलर डालेंगे। यहाँ पर मैंने लिया है ऑरेंज फुड कलर। आप कोई भी फुड कलर इसमें डाल सकते हैं। इसे हम अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। आपके पास जो भी फुड कलर हो आप इसमें डाल करके इसे बना सकते हैं। मैंने इसे अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब हम गैस के फ्लेम को बंद करेंगे और इसे ठंडा होने देंगे। इधर पहले वाला जो भाग है ये ठंडा हो गया है। अब हम इसे अच्छी तरह से मसल कर इसे चिकना कर लेंगे। अब हम इसका लोई बना करके इसे रोटी की तरह पतला और लंबा बेल करके तैयार करेंगे। इस तरीके से उंगलियों की सहायता से पहले हम इसे फैला लेंगे। अब हम बेलन की सहायता से इसे लंबा और थोड़ा मोटा बेल कर तैयार करेंगे। इसे हमें गोल नहीं बेलना है, थोड़ा लंबा बेलना है। लंबा बेलने से रोल करने में आसानी होगी, इसलिए हम इसे अच्छे से बेल करके तैयार करेंगे। मैंने इसे अच्छे से बेल लिया है। इधर दूसरा वाला जो भाग था वो भी ठंडा हो गया है। अब हम इसका रोल बना करके तैयार करेंगे। इसे हम अच्छी तरह से मसल करके चिकना कर लेंगे, फिर हम इसका रोल बनाएंगे। अब हम इस रोल को रोटी के ऊपर रखेंगे। अच्छी तरह से हम इसे चिकना कर लेंगे और सावधानी से इसे हम फोल्ड करते हुए इसका रोल बनाकर तैयार करेंगे। अब हम इसे फोल्ड करेंगे और इसे चिकना भी करते जाएंगे। आप चाहें तो इस मिठाई को दो लेयर में भी बना सकते हैं। दोनों लेयर को किसी प्लेट में फैला दें और फिर आप इसे barfi की तरह काट कर भी इसे बना सकते हैं। मैंने इसे अच्छे से रोल कर लिया है, तो चलिए अब हम इसे काट लेते हैं। आप देख सकते हैं ये कितनी आसानी से कट रहा है, एकदम सॉफ्ट हमारा मिठाई बनकर के तैयार हुआ है। देखने में भी बहुत अच्छा लग रहा है, खाने में भी बहुत टेस्टी है। तो जब भी आपके घर में पके हुए केले बच जाते हैं तो इस तरीके से आप मिठाई बना करके उसका इस्तेमाल कर सकते हैं और उसे वेस्ट होने से बचा सकते हैं। तो चलिए अब इसकी प्लेटिंग कर लेते हैं। मैंने इसे थोड़ा सा पिस्ता के कतरन डाल करके सजाया है। आपको जैसे भी पसंद हो वैसे आप इसे गार्निश कर सकते हैं, वैसे सजा सकते हैं। तो लीजिए बनकर तैयार हो गया केले का मिठाई। वीडियो हेल्पफुल लगा हो तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें, कमेंट्स करें और बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर लगाएं, जिससे कि हर आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। अब मिलते हैं अगले वीडियो में नए रेसिपी के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।